हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। तो बच्चों, आज से हम क्लास ट्वेल्थ की केमिस्ट्री शुरू कर रहे हैं, जो कि आप लोग को वंशिका त्यागी मैम पढ़ाएंगी। क्लास टेंथ की जो कंटेंट है वो रेगुलर अपलोड होती रहेंगी। साथ ही ट्वेल्थ की भी हम केमिस्ट्री को आज से पढ़ेंगे। अलेवेंथ और ट्वेल्थ की जो फिजिक्स, बायोलॉजी या फिर केमिस्ट्री की क्लासेस होंगी तो वो भी बहुत ही जल्दी अब शुरू होने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, इसमें आप लोग को एक कंप्लीट एजुकेशन दिया जाएगा टेंथ टू ट्वेल्थ तक में। ओके, तो चलिए अभी हम क्लास ट्वेल्थ की जो भी Syllabus है, जो Blueprint है, किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे, Question Pattern, एग्जाम पैटर्न, इन सब चीज़ों को समझते हैं 2023 बोर्ड एग्जामिनेशंस के लिए। ठीक है, अगर बच्चे ये 2024 वाले या 25 वाले या फिर आगे देखेंगे तो उनके लिए अगर नया Syllabus आती है या फिर नया एग्जाम पैटर्न आता है तो वो मैं आप लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा, आपको नया वीडियो बना के दे दूँगा। ठीक है, चलो इसमें देखते हैं 2023 में कैसे क्वेश्चन हमारे रहने वाले हैं। तो देखो 2023 में ना 30% जो क्वेश्चन रहेगा वो आप लोग का केस बेस्ड में होगा। जो थिंकिंग पावर है वो आप लोग की बढ़ाई जा रही है। ठीक है, यानी कि जो ये case based 30% case based होगा, एमसीक्यू में रहेगा। ठीक है, एमसीक्यू में रहेगा और सोर्स बेस्ड में रहेगा। cbse चाहती है कि आप रट्टा मत मारो, आप क्वेश्चंस को समझो, तो इसी वजह से जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस है तो उसको ज़्यादा किया जा रहा है। ओके, तो 30% आप लोगों का जो क्वेश्चन रहेगा वो केस बेस्ड, एमसीक्यू और सोर्स बेस्ड में रहेगा। ठीक है ना, और बाकी जो आप लोग के 20% क्वेश्चन बच गए तो वो आप लोग का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा। सर ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में क्या है, तो ये आप लोग का 1 मार्क्स में रहेगा, सारे के एमसीक्यू रहेंगे, ऑप्शंस रहेंगे तो नहीं, कुछ में ऑप्शंस रहेंगे, कुछ में आप लोग के नहीं रहेंगे। तो कुछ में आपके जो होंगे वो एमसीक्यू में भी रह सकता है, फिल इन द ब्लैंक्स में रह सकता है, वन वर्ड आंसर हो सकता है, किसी भी वे में पूछा सकता है, मैचिंग में भी पूछा जा सकता है। ओके, असर्टेशन रीजन में भी पूछा जा सकता है। तो इस तरह के क्वेश्चन जो होंगे वो 20% में शामिल हैं। तो 50% कहने का मतलब क्या हो गया, केमिस्ट्री में आप लोग के 70 मार्क्स के एग्जामिनेशन होंगे, तो इसमें से 35 मार्क्स के जो क्वेश्चन होंगे वो सिर्फ आप लोग के 1 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे। ठीक है, क्योंकि जो केस बेस्ड होगा या फिर सोर्स बेस्ड होगा तो उसमें सारे 1 मार्क्स वाले क्वेश्चन रहते हैं। तो देखो आप वो जो 1 मार्क्स वाले क्वेश्चन है तो उसमें आप क्या रट रटोगे और क्या लिखोगे, तो जो रट के जाएंगे तो उनका ऑब्वियसली जो नंबर है वो कम आएगा। आपको जो चैप्टर्स हैं उनको समझना है। ठीक है, तो सारे चैप्टर्स को हम समझेंगे। चलो आगे हम लोग यहाँ पे देखते हैं। बाकी जो आप लोग का 50% क्वेश्चन बच गया तो वो आपका वही शॉर्ट, लॉन्ग, वेरी लॉन्ग इस तरह में पूछा जाएगा, जो कि आप लोग पढ़ के जाते हो, रट के जाते हो, तो वहीं से क्वेश्चन आपके आएंगे, लेकिन 50% आएंगे, 35 मार्क्स। तो देखा जाए तो Passing Marks तक आप ला सकते हो। हाँ, बहुत सारे बच्चे ये भी कह रहे थे सर Passing Marks का क्लास ट्वेल्थ की क्या है आ, सभी सब्जेक्ट्स में। तो फिलहाल केमिस्ट्री का यहाँ पे मैं आपको Syllabus बता रहा हूँ। तो केमिस्ट्री में आप लोगों को फिलहाल यहाँ पे बता दे रहा हूँ कि जो केमिस्ट्री में Passing Marks है वो सेवेंटी में, 70 में आप लोग को कम से कम 24 नंबर लाने हैं। क्वेश्चन आएगा कि सर क्या हम 23 लाएंगे तो फेल कर लाएंगे, तो नहीं, आप 23 नंबर लाओगे तो आपको ग्रेस मार्क्स देके एक नंबर ग्रेस मार्क्स मिलकर आपको 24 कर दिया जाएगा। लेकिन कोशिश करना है कि आप लोग 24 मार्क्स के लिए मत सोचो, आप थर्टी मार्क्स के लिए सोचो, ताकि ये जो ट्वेंटी फोर मार्क्स है वो भी क्रैक हो जाए। ओके, कम का नहीं सोचना है, ज़्यादा कम सोचेंगे हम। थर्टी मार्क्स अभी क्यों सोचें, हम सेवेंटी में एटलीस्ट सिक्सटी का सोच सकते हैं, सेवेंटी ऑफ सेवेंटी का सोच सकते हैं। कम का नहीं सोचना है, कम का सोचोगे तो फिर आपके मार्क्स ऐसे ही कम हो जाएंगे। ठीक है, जो Passing Marks होता है वो सभी सब्जेक्ट में थर्टी थ्री परसेंट होता है, तो अगर आप सेवेंटी का थर्टी थ्री परसेंट निकालोगे तो ट्वेंटी थ्री पॉइंट समथिंग आएगा। तो इस वजह से जो Passing Marks रखा गया है वो ट्वेंटी फोर रखा गया है। ठीक है, तो इस वजह से मैंने कहा कि अगर ट्वेंटी थ्री भी लाते हो तो ग्रेस मार्क्स दे के जो है वो पास कर दिया जाता है। ठीक है, तो ये हो गया केमिस्ट्री का Passing Marks, exam pattern. अब चलिए Blueprint देख लेते हैं और Syllabus देखते हैं कि कौन-कौन से चैप्टर से क्या-क्या पढ़ना है और कितने-कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे। तो जो चैप्टर वन है सॉलिड स्टेट, वो आप लोग को नहीं पढ़ना है। अच्छा, यहाँ पे ये भी एक चीज़ मैं आप लोग को बता दूं कि केमिस्ट्री में क्लास ट्वेल्थ में टोटल सिक्सटीन चैप्टर हैं, दो बुक है पार्ट वन पार्ट टू करके, दोनों मिला के सिक्सटीन चैप्टर हैं, जिसमें से जो हमारे Syllabus में है वो केवल दस ही चैप्टर्स हैं, छः चैप्टर्स हटाए गए हैं। तो वो कौन कौन से छः चैप्टर हटाए गए हैं वो भी आके मैं आप लोग को जानकारी दूंगा। जैसे फर्स्ट जो चैप्टर है सॉलिड स्टेट, ये आप लोग को नहीं पढ़ना है। ओके, डायरेक्टली सेकंड चैप्टर आप लोगों को पढ़ना है सॉल्यूशंस। ठीक है, सॉल्यूशन चैप्टर, इसमें से आपके एग्जामिनेशन में सेवन मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, आप लिखते जाओ, ज़्यादा अच्छा रहेगा आप लोग के लिए। ठीक है, और ये आप लोग के सारे टॉपिक्स हैं, इन सभी टॉपिक्स को हम एक एक करके समझेंगे, जो कि आप लोग को वंशिका त्यागी मैम समझाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पे ये जो नेक्स्ट चैप्टर है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, केमिस्ट्री का ये चैप्टर नंबर थ्री है, तो ये भी आप लोग के Syllabus में है और इससे आपके एग्जामिनेशन में नाइन मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। नेक्स्ट चैप्टर आता है केमिकल काइनेटिक्स, तो ये भी Syllabus में है और ये आपके सेवन मार्क्स के क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे जाएंगे। ये सब सारे यहाँ पे टॉपिक्स दिए गए हैं। ठीक है, एक एक टॉपिक को हम सारे चैप्टर्स को अच्छे से समझ जाएंगे, चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज सारी चीज़ों को देखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी देखेंगे। इसके बाद दो चैप्टर रिमूव किए गए हैं, एक है सरफेस केमिस्ट्री, दूसरा है general principles and process of isolation of elements. In fact एक चैप्टर और भी इसमें हटाया गया है पी ब्लॉक एलिमेंट्स। हमें यहाँ पे डी और एफ ब्लॉक ही एलिमेंट्स पढ़ने हैं, पी ब्लॉक एलिमेंट्स नहीं पढ़ने हैं। तो सरफेस केमिस्ट्री के बाद यहाँ पे देखा जाए, सॉरी दो चैप्टर तीन चैप्टर जो है वो रिमूव किए गए हैं। सॉरी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के बाद यहाँ पे जो तीन चैप्टर है वो रिमूव किए गए हैं। एक है सरफेस केमिस्ट्री, दूसरा है general principles and process of isolation of elements, और थर्ड है the P block elements. Directly हमने पढ़ना है D and F block element. ठीक है, D and F block elements में ये सारी चीज़ें हमें पढ़नी है। आ, इसका अगर हम बात करें तो इससे आपके एग्जामिनेशंस में D and F block elements वाले से सेवन मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। ठीक है, नेक्स्ट, अच्छा देखो यहाँ डी और एफ ब्लॉक एलिमेंट्स में हम लैंथोनाइट्स और एक्टिनॉइड्स के बारे में भी पढ़ेंगे। आपको पता होगा कि आपने क्लास टेंथ में पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स पढ़ा था, तो पीरियोडिक टेबल के बारे में पढ़ा था, तो मैं लैंथोनॉइड्स एक्टिनॉइड्स था, बट उसको वहाँ पे हमने उतना डीपली नहीं पढ़ा था, तो इस चीज़ को हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। चलो नेक्स्ट जो चैप्टर आता है वो है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। तो आगे जो चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं वो है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, जिसमें से आपके एग्जामिनेशन में सेवन मार्क्स का जो क्वेश्चन है वो पूछा जाएगा। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर हम लोग को पढ़ना है हेलोकेन्स और हेलो एयरनेस। तो इस चैप्टर से आपके एग्जामिनेशन में सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अभी तक जो भी चैप्टर्स रिमूव हुए हैं तो वो तो आपको पता चल ही गया होगा कि सेवन चैप्टर जो भी पी ब्लॉक एलिमेंट्स तक थे तो वहीं पे रिमूव हुए थे। इसके बाद जो रिमूव चैप्टर है वो डायरेक्ट आप लोग का चैप्टर फिफ्टीन है, चैप्टर फिफ्टीन आप लोग को नहीं पढ़ना है, और एक चैप्टर सिक्सटीन, लास्ट के जो दो चैप्टर हैं वो आप लोग को नहीं पढ़ने, फिर बाकी आपको सारे ही पढ़ने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जितनी चीज़ें आप लोग को पढ़नी है वो सारी आप लोग को पढ़नी है, जो कि मैं आप लोग को बता रहा हूँ। लास्ट का दो चैप्टर बस नहीं पढ़ना है, पॉलीमर्स और केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ। तो यहाँ पे ये जो भी Syllabus में है हेलोकेन्स, हेलो एयरनेस, तो ये सब सारे आप लोग को यहाँ पे पढ़ने हैं सारे चैप्टर्स। एल्कोहल्स, फिनॉल्स और ईथर्स, इससे हमारे एग्जामिनेशंस में सिक्स मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। आगे है एल्डिहाइड्स, कीटोन्स, कार्बोक्सिलिक एसिड्स, जिसका यहाँ पे जो टॉपिक्स है वो भी दिया गया है कि आप लोग को क्या-क्या पढ़ना है, तो वो सारी चीज़ आगे हम पढ़ने वाले हैं। तो इसे आपके एग्जामिनेशन में एट मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा। नेक्स्ट आता है एमाइंस, तो एमाइंस से सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एंड एट लास्ट जो हम लोग का बायोमोलिक्यूल्स है, ठीक है, बायोमोलिक्यूल्स है, तो इसमें carbohydrates, proteins, vitamin, nucleic acids, इन सबको पढ़ेंगे हम एक एक करके। और बायोमोलिक्यूल्स से एग्जामिनेशन में सेवन मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, सबको आप काउंट करके देख लेना। आपके एग्जामिनेशन में टोटल जो टोटल मार्क्स बनेंगे वो सेवेंटी बनेंगे। तो केमिस्ट्री से सेवेंटी मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ट्वेंटी थ्री Passing Marks है, ऐसे ट्वेंटी फोर है बट ट्वेंटी थ्री भी लाओगे तो आपको पास कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे जो Syllabus था वो आप लोगों का कंप्लीट होता है। अगर हम प्रैक्टिकल का बात करें तो ये तो आपके स्कूल वाले करवाएंगे, जिसमें वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस से एट मार्क्स का रहेगा, साल्ट एनालिसिस से एट मार्क्स का, कंटेंट बेस्ड एक्सपेरिमेंट रहेगा सिक्स मार्क्स का, प्रोजेक्ट वर्क रहता है चार मार्क्स का, क्लास रिकॉर्ड और वाइवा होता है फोर मार्क्स का। तो इस तरह से थर्टी मार्क्स हमारे प्रैक्टिकल से दिए जाते हैं। तो कंप्लीट हो गया हंड्रेड मार्क्स। ओके, तो केमिस्ट्री की सारी जो Syllabus है, सारी Blueprint है, एग्जाम पैटर्न है, Passing Marks है, सब कुछ आपको पता चल ही गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे बहुत ही सारी चीज़ों को देखने वाले हैं। वंशिका मैम आज से आपके लोग की जो क्लासेज है वो लेने वाली हैं। वीडियो रात को अपलोड हो जाएंगी करीब वही छः से सात बजे के आसपास में। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.